हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ अमरीकी अमदात के बागेर भी पाक फार्ज ताकतवर इज़त की कीमत पर पैसे नहीं चाहिए वाशिंटन का एक्दाम सेकेरिटी तावन और खिते में कयाम अम्न की कोशिशों को मतासर करेगा डी जी आइस पी आर का दो टोक पेगाम पाकिस्तान में देश्चत गर्दों की महफूस पनागाहों का इल्जाम मस्तरद हक्तानी नेटवर्क समय तमाम तक्रीब कारों को निशाना बनाया डी जी आइस पी आर मेजर जनरल आसिफ गफूर का कौमी मफाद में अम की मुखलिसाना कोशिशे जारी रखने का आज़ी पाकिस्तान को वाश लिस्ट में डालने का अमरीकी एकदाम ना मन्जूर वाशिंटन से वजाह तलब मजभी आजादी की खिलाफ पर्दियों से मतालिक पहरिस दोहरे मयाद पर मबनी करार कुर्बानिया नजर अंदासी गई तरजमान डफ्तर खारजा का रद्ध अमर क्रम्प और मिलानिया में दूरियां मिया कहा होते हैं बीवी को अक्सर मालूम नहीं होता कई कई रोज मुलाकात नहीं होती माइकल बुल्ट की किताब में एक और इंकिशाफ अमरीका ने हमें जो इकाय के जनाब हम पैसे रोग देंगे बहुत बड़ी बात की जनाब कितना है पैसा रोग देंगे 25 अरब रुपया पाकिस्तान का सबसे बड़ा ड्रामे बाज है शबाज शरीद अमरीका ने को कह रहे हैं कि हमें तीसरी बारी दलवाद हो और इसलिए आज आज आप देख रहे हैं नईनी हैट्स पैंत है वो अपने आप को बिचाने के लिए मुल्क को गंदा कर रहे है शरीब बरादरान पर अमरीकी खुशनूदी के लिए हाथ पाउं मारने का इल्जाम सियासी अश्राफियार ट्राम के एकदामाद की जिमेदार करार हुदेबिया पेपर मिल्क केस में नए शवाहिद मिल गए मुकद्दमा दोबारा खुल सकता है इमलान खान को यकीन हुदेबिया पेपर मिल्क केस की दोबारा तहकीकात नहीं हो सकती मुल्क में 2007 तक मरी लॉंडरिंग जर्म नहीं थी सुप्रीम कोर्ट ने लजाम मुस्तरत कर दिया लाहूर हाई कोर्ट का फैसला दुरस्त इसादार का वैयान गेर कानूनी करार शरीफ खानदान को दिफा का मौका नहीं दिया गया तक्तिली फैसला जारी ये नाहिल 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 हुकमरान थे ये लाए गये थे अब जाके इनको अशास हुआ है तो इनने फॉरन मिनिस्टर लगाया है जो अंग्रेजी बोलता है पंजाबी में इस तरह हकुमते आदमी बना तो लेता है मगर हकुमते चला नहीं सकता नून लीग एक्तिदार में आई नहीं लाई गई मिया सहाप पेगामात भेज कर जयालों को डरा नहीं सकते जड़डारी का भुटो की साल गिरा तक्रीब से खिताब मुराद अली शाह को अगला वजिय आला बनाने का ऐलाम अगर नून लीग का हकुमत फिर से आता है जो इनका हिस्ट्री है एक्स्ट्रीमिजम के बारे अगर नून लीग और पीटी आई का हकुमत है हम क्या मूँ दिखाएंगे दुनिया को कि ये आदमी जो कहता था कि तालबान हमारा भिकरे हुए भाई है नून लीग और पीटी आई का बरसर एक्तदार आना मुल्क के लिए नुखसान दे पीबस पार्टी इलेक्शन जीत कर हकुमत बनाएगी बिलावल का दावा लाहुर में तक्रीश के किताब के दौरान नौजवान गयादत का भी जिकर अपने प्रो पीपल बनना है और मिया साथ हमेशा से प्रो पीपल नहीं रहा है वजीर आला को एक के बाद एगम बलोचिस्तान में तब्दीली का मौसम सुबाई वजीर राहत बीबी और मुशीर माज़िद अब्रो भी मुस्ताफी दोनों ने नाराज अरकान की हमायत कर दी नून लीक आज सरगोदा की तहसील कोर्ट मौमिन में अवामी ताकत का मुझाहरा करेगी जल्से के इंतजामात मुकमल नवाज शरीफ खिताब करेंगे मुर्तान में सीजन इल्पलाइंजा ने पंजे गार लिए मजीद दो अफराद जांबाहत तादा सोला हो गई निश्टर अस्पताल के तीन डॉक्टर भी मताफिर मसीहाँ में खौफो हे रा मुदी सरकार बाज ना आई कंट्रोल लाइन पर भारती फॉच की फिर रिष्टिया लंगेजी निज़ा पीर सेक्टर में शेहरी अबादी पर फाइरिंग दो खातीन जखनी तावे केर चीफ मार्शल अस्वर खान की नमाज जनाज़ा आज जबत अबाद में अदा की जाएगी तद्वीन सरकारी एज़ाद के साथ करने का फैसला सियासी और अज़करी का यादत का इज़ार अफसोस तेज रफ़ारी ने घर उज़ाड दिया लहोर के लाफ़े काहना में मोटर साइकल ने ठकराने से तीन अफराद जाबाग एक जफनी कराची में मजभी तक्रीबात और हसास संसीबात पर हमले का मनसूबा नाकाम सहराब गोट गन्ना मंडी के करीब शापा, सोला देशत गर्द गिरेसार, पुदकुश हमले की जैकेट्स, चालिस किलो बारूद, हाइटरोजन पर उकसाइड और हत्यार बरामद एतजाच के बाद मुतालबात की मनजूरी का आगास, 25 साल सर्विस करने वाले ग्रेड साथ के प्राइमरी असाद्जा को ग्रेड सोला दे दिया गया, मुस्तकिल किये जाने का नोटिफिकेशन भी जल जारी होगा, वजिर आला सिंद का पैगाम गाड़ी का खाना खराब, सफर आजाब, उन्चे नीचे रास्ते और मनजल दूर, कराची के लाके लियाकतबाद, दस नमबर की तूटी खूटी सड़क, हुकाम की नजरों से उचरे, बहुत सारे टोटके भी देखते थे हैं, हम उनके सीखते थे और रैसी पीस वगएरा भी ट्राय करते थे, उनने यही सिकाया कि किसी चीज़ को भी बेके ना जाया ना करे उस चीज़ को कारामत बना देती, बेकार चीज़ों को कारामद बनाने का तरीका बताने वाली जुबैदा आपा के इंतकाल पर खावातीन अफसुर्दा मरहुमा की कराची में तद्वीन अमरीकी सदर की जानब से ट्वीट आया उसके बाद इमदाद रोकने की बात की गई और अब तर्जमान पाक फाज ने दो टोक जवाब दे दिया है कहा है कि अमरीका से इज़गी ग्यमत पर सिक्यूरिटी इमदाद नहीं चाहिए डी जी आईस पियार ने कहा कि पाक फाज अमरीकी इमदाद के बगहर بھی ताकत वर है आपको बताएंगे लिए आईस पियार मेजर जर्नल आसिव गफूर का कहना था कि पाक फौज अमरीकी माली इंदाद के बगिर भी ताकतवर है इज़त की कीमत पर सेक्यूरिटी इंदाद नहीं चाहिए पाकिस्तान ने हकानी नेटवर्क समय तमाम नहीं रहशत गर्दों को निशाना बनाया वाशिंग्टन का एकदाम सेक्यूरिटी तावन को मतासिर करेगा इसलामबास से महम्मद इमरान की ये रेपोर्ट इज़त की कीमत पर सेक्यूरिटी इंदाद नहीं चाहिए पाकिस्तान का अज़र्क समय नहीं लड़ी अमरीकी इमदाद की मौतली से बाहमी स्क्यूरिटी तावन मतासिर होगा अमरीकी माली इमदाद के बग़िर भी ताकत वर फोज है तर्जमान पाक फोज के अमरीकी निश्रियाती अधारे को इंटर्विव्यू मेजर चनल आसम कुफूग का कहना था कि अमरीकी इमदाद की मौतली से खिते में क्याम अमन की कोश्चे भी मतासिर होंगी ये फैसला देश्चत करदी के खिलाफ जंग के हवाले से पाकिस्तान का अज़म कम नहीं कर सकता पाकिस्तान अपने कौमी मुफाद और अमन के क्याम के लिए अपनी मुखलिसाना कोश्चे जारी रखेगा पाक फोई ने सिर्फ अमन के लिए जंग की है डेश्चत करदी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने पने फ्रून और माल की सूरत में बड़ी कीमत अदा की मगर इन कुश्चियों पर शक करने का मतलब देर पामन और इस्ते काम के मुश्तरका मकसद के हसूल को दूर करना है मुहमद इमराद दुनिया न्यूज इसलामबाद डीजे आईस पी आर के बायान पर बात करते हैं तज्याकार अयाज़मी साहब से अयाज़मी साहब डीजे आईस पी आर का कहना है कि इजज़त की कीमत पर अमरीकी इमदाद नहीं चाहिए और वाशिंटन का एकदाम सिक्यर्टी तावन को मतासिर करेगा अगर दोनों मुलकों के दम्यान सिक्यर्टी तावन मतासिर होता है तो फिर इसके नताइश को निकल सकते हैं जो जबान अमरीका इस्तमाल कर रहा है वो तो बहुत ही नहीं कि यह भूनली जबान है और पाकिस्तान जो है कोई भी मुल्क को ऐसी जबान जो है वो तो एक नैशनल ओनर नैशनल डिगनिटी जो है वो दोब बे लगने वाली बात है वो उन्न उन्होंने बिल्कु ठीक क्या है कि उस कीमत पर izφाए किसी काम को भी नहीं करना चाहिए और यह कहना कि पाकफॉर जो है वो बिल्कु टाक्टँत्वार है वो तो सिर्फ अमरीकी इमदाद पर वो नहीं चल रहे अमरीके इमदाद में जरूर पाकिसान अफ़ाज को फाइदा पहुंचाया है लेकिन सिर्फ उनी पे इनसार नहीं है हमारे और भी डिफेंस टाइज है चीन के साथ बहुत सारी चीज़े है बहुत सारी चीज़े तो अब हम खुद बनाते है क्रूज मिसाल जैसी टेक्नालोजी है ड्रोन टेक्नालोजी है वो हम खुद करते हैं अजया अजमी सब क्या पाकिसान के पास कोई आपशन है कि वो अमरीका की आँखों में आके डाल कर बात कर सके ऐसा ही ब्रविया वहां से आता रहा तो वहां तक नोबत अगर पहुंचे तो ये जरूर आप्शन एक्साइज कर सकते हैं डानल्ड ट्रम्प जो है वो अमरीका नहीं है कोई नॉमल आदमी सुबा उठके चार बजे ये ट्वीट कर दे कि हमें पाकिस्तान की तरफ से दुखा जो है इतने सालों से मिलता आया है और हमारे लीडर जो सारे के सारे बेवकूफ थे उनको सवारी पे ले गया पाकिस्तान मतलब इन से पहले जो थे वो सारे बेवकूफ थे और हम इतने चलाक थे कि सारों को हमने सवारी करा दी तो ये थोड़ा थोड़ा देखना चाहिए हमारा जो ओफिशल रिस्पॉंस है वो काफी तहमल पे मदनी है कि खामखा की बिगार जो है हम ऐसे ना करें कि ये बिगार हुई भी है तो रिलेशन्स इंप्रूव भी हो सकते हैं पर जो हमारी एक जहनी डिपेंडन्स बाहर की ताकतों पे होती है वो हमें का कम करने चाहिए वो रवएए हमें बहुत शुक्रिया आयाज़ अमीर साब आपका इसी पर हम बात करेंगे दिखाई दिख्याकार अम्तियास गुल साब ने हमें जॉइन किया है जब इसकदर तर्षी कामेज अंदाज में पाकिस्तान के साथ सलूक हो रहा है अगर दुनिया भर में यूँ ही पाकिस्तान को बजलिल करते रहें तो फिर ये तावन मुम्किन नहीं होगा हमें बस उमीद ये करने चाहिए कि जिस इज़त और गहरत का इज़ार इस वक्त हमारे स्याक्षी और फाजी रहनुमा कर रहें हैं उस लाइन पे ये काईम रहेंगे और अम्दी की इमदाद के बगएर ही कोई मिन्नत के बगएर या किसी दवाओ के नीचे आए बगएर अमरीका ने जो एक सफ्ट मौकेफ इक्तियार किया है वो खुद बखुद नीट्राइज़ को सब्सक्राइब के इस अलाला शक्रोश वर हमने के वर पाकिस्तान में अम्दान में अमरीका के रसाई बंद कर दी थी तो क्या पाकिस्तान अब मौजूदा हालात में ये और इस पर दबाव डालना है तो इसके रिए एक जवाबी एकदाम भी जरूर होने चाहिए पाकिस्तान की फिजाई हुदूद पाकिस्तान के जमीनी रास्ते इस्तिमाल करने के हवाले से इंटेलिजन्स शेरिंग तो मेरे खाले इन तमाम मौाइदों से बिलकुल एनराफ क कि कोई एहिमियत नहीं है किसी भी कोई 210 मिलिन के एक मुल्क के लिए और उसके बगार बहुत अच्छा गुदारा हो सकता है पाकिस्तान के पाकिस्ट बड़ी आप्शन है चीन, रूस, एरान, तुर्की ये सब इस वक पाकिस्तान के साथ शामिल है उसका बियानिया को कबू का ड़कू है फ teor हम जय को अढहरे झाल चाल, मैं से है बड़ना ङोस, आपके मिल तून, हम उसका डुदा झाल, मैं ये लितार, मैं से बड़ना के बड़ना के लिए से घार, मैं पगहरे स fps अब़ना दों थोस, अरॉक मैं, बपकरणे ब़ना है ये खमूदाने अच्वितां